Hello students, maths class third. आज का हमारा टॉपिक है story sum question number 5। Anu bought 16 packet of chocolate. Anu ने कितने पैकेट चॉकलेट्स के खरीदे हैं? 16 packet. Each packet contain 75 chocolates. एक पैकेट में, ईच मीन्स वन पैकेट में 75 चॉकलेट्स हैं। How many chocolates did he buy in all? तो ये बताने की कितनी चॉकलेट्स उसने खरीदी हैं। वन पैकेट में अगर 75 चॉकलेट्स हैं तो हम ये बताएँगे जो उसने खरीदी कितने पैकेट्स हैं, 16 पैकेट। 16 पैकेट खरीदी। अगर हमने ये बता दिया कि 16 पैकेट में टोटल कितनी चॉकलेट्स हैं, 16 पैकेट में टोटल चॉकलेट हमने फाइंड आउट कर दी, तो हमें पता चल जाएगी कि इसने टोटल कितनी चॉकलेट्स खरीदी हैं। तो ये हम निकालेंगे 16 पैकेट में कितनी चॉकलेट हैं, ये हम फाइंड आउट करेंगे। जबकि वन पैकेट में चॉकलेट कितनी है, 75। तो हमने फाइंड आउट क्या करना है, हाउ मेनी चॉकलेट्स। इस लाइन पे आप फोकस करोगे यहाँ पे हाउ मेनी चॉकलेट्स, यानी कि हमने क्या फाइंड आउट करना है कि कितनी chocolates did he buy in all, उसने खरीदी है, यानी कि हमने चॉकलेट्स फाइंड आउट करनी है। जो चीज हमने फाइंड आउट करनी होती है वो हम राइट साइड लिखते हैं। तो स्टेटमेंट हम इसी टाइप से बनाएँगे, number of chocolates, number of chocolates in one packet. One packet में कितनी चॉकलेट्स हैं, 75, 75 चॉकलेट्स। वन पैकेट में 75 चॉकलेट्स हैं। अब हम कहेंगे number of chocolates in 16 packet. 16 packets में ही हमने बतानी थी कि कितनी चॉकलेट्स हैं, वही उसने टोटल चॉकलेट्स खरीदी हैं जो 16 पैकेट्स के अंदर हैं। तो हम 16 पैकेट्स में निकालें कि टोटल कितनी चॉकलेट होंगी। वन में हमें पता है 75 चॉकलेट है, तो 16 पैकेट में कितनी चॉकलेट होंगी, ज्यादा होंगी। ज्यादा के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई 75 मल्टीप्लाई 16, यानी कि इतनी चॉकलेट किसमें आएँगी, 16 पैकेट में आएँगी जो उसने खरीदी है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे 75 मल्टीप्लाई 16, मल्टीप्लीकेशन करेंगे। यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन करने के बाद जो आंसर आएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई आप करोगे, इसे सोल्व करोगे, मल्टीप्लीकेशन करने के बाद जो आंसर आएगा यानी कि उतनी चॉकलेट्स क्या की है उसने खरीदी है, चॉकलेट्स जो अनु ने खरीदी है। आप मल्टीप्लीकेशन करके इसे आगे सोल्व करोगे। Now question number 6, there are 52 chairs in hall. Hall के अंदर कितनी चेयर्स हैं, 52 chairs. How many chairs will be in 25 such halls. अगर हॉल में, अ, एक हॉल में 52 चेयर्स हैं तो ये बताना है हमने हाउ मेनी चेयर्स, यानी कि कितनी chairs will be in 25 such hall. उसी टाइप के सेम ऐसे ही 25 हॉल्स में कितनी चेयर होंगी, अगर एक हॉल में कितनी है 52 चेयर्स, तो हमने निकालना है हाउ मेनी चेयर्स, यानी कि चेयर्स फाइंड आउट करनी है। तो हम लिखेंगे number of chairs in one hall, number of chairs in one hall. One hall में कितनी चेयर्स हैं? Is equal to 52 chairs. One hall में 52 चेयर्स हैं, तो हमने ये बताने कि how many chairs will be in 25 such hall. 25 halls में कितनी चेयर्स होंगी, तो हम लिखेंगे number, number of chairs in 25 hall. 25 hall में हमने चेयर बतानी है। 1 में 52 है तो 25 में कितनी होगी, 1 से ज्यादा में वैल्यू निकालनी है, ज्यादा के लिए हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई। इस चीज को आप यहाँ पे जरूर चेक करोगे जब क्वेश्चन सोल्व करोगे, क्योंकि 1 की वैल्यू हमें गिवन है और 25 की हमने निकालनी है, यानी कि 1 से ज्यादा के लिए वैल्यू निकालनी है, ज्यादा के लिए हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करेंगे 52 के 25 के साथ, मल्टीप्लाई बाय 25, यानी कि इनको मल्टीप्लीकेशन करने के बाद हमारा क्या आएगा आंसर। मल्टीप्लाई हम यहाँ पे करें, करते हैं 52 मल्टीप्लाई 25, 5 के मल्टीप्लाई 2 के साथ करेंगे, 5 टू जा 10, 0 1 यहाँ पे, 5 फाइव जा 25, 25 प्लस 1 26। अब पहले वाला कैरी कैंसिल कर देंगे और यहाँ पे क्रॉस 2 टू जा 4, 5 टू जा 10, ऐड करेंगे इन्हें 0, 6 प्लस 4 10, 1 यहाँ पे कैरी, 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 0 3 एंड 1, 1300। कितनी चेयर्स, 1300, uh, सेवेंटी, uh, 25 हॉल्स में कितनी चेयर्स लगी हुई हैं, 1300 चेयर्स। ये क्या है आपका आंसर। Now question number 7, Sonia spend rupees 355 every month on transport. Sonia money spend कर रही है 355 हर महीने ऑन ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट मीन, अ, कोई सामान मंगवा रही है वो बाहर से ट्रांसपोर्ट में, अ, किसी दूसरे स्टेट से या कहीं से भी हम बाहर से जब सामान मंगवाते हो तो कहाँ से मंगवाते हैं, ट्रांसपोर्ट के थ्रू मंगवाते होते हैं। तो वो मनी स्पेंड कर रही है ट्रांसपोर्ट में कितने रुपीस 355 एवरी महीने, यानी कि हर महीने वो जब वो सामान मंगवा रही है तो उसके लिए वो कितना स्पेंड कर रही है, तो ट्रांसपोर्ट वाले के लिए कितना, कितना वो स्पेंड कर रही है ट्रांसपोर्ट के लिए 355 एवरी मंथ, यानी कि हर महीने। How much money will she spend in 6 month, तो ये बताना है कि कितनी मनी वो स्पेंड करेगी इन 6 मंथ, 6 महीने में वो कितनी मनी स्पेंड करेगी। हमने निकालनी है मनी, क्या निकालनी है मनी। 6 मंथ में वो कितनी मनी स्पेंड करेगी, जबकि 1 मंथ में वो इतनी मनी स्पेंड करती है। तो हम लिखेंगे money spend, money spend in 1 month, money spend in 1 month is equal to 355 rupees. 355 rupees spend कर रही है 1 मंथ में। तो हमने ये बताना है कि वो 6 मंथ में कितनी मनी स्पेंड कर रही है ट्रांसपोर्ट के लिए। Money spend in 6 month 6 मंथ में कितनी मनी स्पेंड कर रही है? तो वन में अगर three hundred fifty five rupees, वो स्पेंड कर रही है तो सिक्स में कितनी रुपीज स्पेंड करेगी? सिक्स में ज्यादा करेगी, ज्यादा के लिए हम करेंगे मल्टीप्लाई थ्री हंड्रेड फिफ्टी फाइव की मल्टीप्लीकेशन करेंगे सिक्स के साथ, यानी कि इतने रुपीज वो स्पेंड कर रही है। यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन करेंगे three hundred fifty five multiply six, six five जा थर्टी जीरो थ्री, सिक्स फाइव जा thirty, thirty plus three thirty three, यहाँ पे फिर थ्री कैरी, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन प्लस थ्री ट्वेंटी वन, यानी कि two thousand one hundred thirty rupees वो क्या कर रही है, ट्रांसपोर्ट में स्पेंड कर रही है इन सिक्स महीने। आंसर क्या है, two thousand one hundred thirty rupees answer. Thank you.